हेलो फ्रेंड कैसे हैं आपसे मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है देखे फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे दो कलर करनेटिंग पैटरन जो की बहुत ही आसानी से बन जाता है बहुत सुन्दर लगता है बनने में बनके और आप इसे बच्चों के स्वेटर लेडि इस बेस कलर से बनाने जो हमें बॉडर में रखा है बॉडर बनाने के बाद हमें चार फंदे इस तरह से इससे बना लेंगे अब देखे अब हमें छे फंदे दूसरे कलर से जो हमें दूसरा कलर लगाने है छे फंदे उससे बनाने है देखे इस तरीके से चार फंदे हमें बेस कलर से बनाने हैं और छे फंदे हम दूसरा कलर जो हमें सकेंड कलर लगाना है देखिए इस तरीके से हमने छे फंदे बना लिए हैं और चार फंदे फिर से वही अपना जो बेस कलर हमने लगाया है उससे बना लेंगे देखिए फिर छे फंदे ग्लू कलर दस फंदो के मल्टिपल से हमें इस डिजाइन में लेने हैं और एक एक फंदा साइड के लिए एक्स्ट्रा दो फंदे तो उसी साफ से हमें अपना डिजाइन सेट करना है तेखिए चार फंदे और फिर से छे फंदे ब्लू कलर दी तो पूरी सलाई हमारी इसी तरह से कम्प्रीट हो जाएगी लास्ट का फंदा हम ब्लू से ही ऐसे बुन लास्ट का फंदा अपने बेस कलर से बुन लें धागा भी नजदी खी रहे हाँ अब देखिए फंडंसी अमारा जो डिजाइन है एक सराई हम कम्प्रीट कर चुके हैं चार फंदे वेस कलर से और छे फंदे हमारे से किंड टलर से अब देखिए यह फंदा हम ऐसे उतार ले और जो ये ब्लू कलर के हमारे 6 फंदे हैं, तो इसमें हमें इन फंदों को हमें उल्टा बुनना है, ये देखे, आगे हमारा उल्टा आना चाहिए, तो इसलिए हमें आगे इधर से सिधा बुनना है, उल्टी साइड से हमें 6 फंदों को सिधा बुननेंगे, देखिए छे फंदे हम ऐसे बुन लेंगे इस तरीके से और धागा हम आगे कर लेंगे अब देखिए ये जो उमारे चार फंदे हैं इनको हम उल्टा बुन लेंगे डिजाइन बहुत ही सुन्दर लगता है देखने में आप इसी लेडीज कार्डिगन जो दो कलर में हम बनाना चाहते हैं तो दो कलर वाले जो डिजाइन हैं तो इस तरह के डिजाइन डाल के बहुत सुन्दर लगते हैं देखिए अब फिर हमें छे फंदे बुनने हैं तो देखे इस तरीके से पूरी सलाई हम ऐसी बना लेंगे देखे फ्रेंट डिजैन की दो रो कम्प्रीट हो चुकी है अब देखे तीसरी रो अब तीसरी रो में हमें क्या करना है देखी ये एक फंदा जो हमारा एक्स्ट्रा है साइड में जो होता है उसको बुनने के बाद दो फंदे बुन लेंगे अब देखे अब दो फंदे बुनने के बाद हम इधर से जो हमारे छे फंदे हैं इधर से एक फंदा इधर लेके आएंगे और ये दो फंदे इस साइड उन्हें यह देखें यहाँ पर ऐसे इसको यहाँ पर रख लेंगे इस फंदे को और देखें इससे बुन लेंगे इसको यह फंदा भी बुन लेंगे दो फंदे थे हमारे इधर इस तरह से अब देखें इधर से हमारे एक फंदा नहीं था तो हमने इधर से एक ही फंदा लिया है अब देखें आगे डिजाइन अब जो हमने यह उल्टे बुने थे इनको भी हम सीधा बुने लेंगे देखें यह हमारे चार फंदे है अब यह दो फंदे हम निकाल के इधर और इसमें से इस फंदे को हम अंदर लेके जाएंगे इस तरह से और इनको भी हम सीधा बुन लेंगे इस तरह से और दो फंदे हमारे यह है इधर यह चार फंदों के साथ प्रोसीजर है छे फंदों से एक फंदा इधर से और एक फंदा इधर से हम चार फंदों के बीच में सेट करेंगे देखें यह हमारे दो फंदे हम इधर अब देखें इस तरीके से हम यहां से यह बुन लेंगे इस तरह यह देखें इस तरह से और अब हमारे यह जो चार फंदे पाँच इनको सीधा होने हैं यह इधर चार फंदे हैं जो हमारे सीधे तो एक फंदा में इधर लेके आएंगे और यह दो फंदों को इस सेड़ यह जो प्रोसीजर है यह चार फंदों पे है चार फंदों के बीच में दो इधर दो इधर करके हमें दो फंदे अंदर सेट करने होते हैं देखे जिस तरह से यह है तो जो उल्टे उल्टे फंदे हमने बुने थे उन फंदों से इस तरह से निकाल के हमें यह फंदे लेके आने यां डिजाइन के बीच में देखिए इस तरीके से को भी सीधा बनेंगे अब देखिए डिजाइन की चोथी रो है जो हम पूरी उल्टी उल्टी बना लेंगे यह हमारी फोर्थ रो है तो इसको हम पूरा उल्टा उल्टा बना लेंगे अब देखिए फ्रेंट्स डिजाइन की यह पाँचवी रो है अब यह हमारे च्छे फंदे थे तो यह हमारे चार फंदे हो जाएंगे और यह वाले हमारे इधर चार फंदे थे तो यह च्छे हो जाएंगे तो देखिए अब हम स्टार्टिंग में ब्लू कलर लगाएंगे और ब्लू कलर से हमें 6 फंदे सीधे बनाने हैं इस बार हमारा डिजैन जो है पलट जाएगा यह देखे यह हमारे 6 फंदे ब्लू कलर के और 4 फंदे हमारे पिंक कलर के हो जाएंगे इधर इस तरह से हम 4 फंदों को पिंक कलर के बुन लेंगे और यह जो फंदे हैं हमारे यह ब्लू कलर के हो जाएंगे चार फंदे पिंक कलर से अब की बार यह डिजैन पलट जाएगा नहाएंगा जाएगा जाएगा कास्ट के सी बुन्दे में देखिए जो हमारे चार फंदे हैं वो हम ऐसी बुन लेंगे उल्टे और देखिए जो हमारे ब्लू कलर के फंदे हैं वो हम दागा पीछे करेंगे और 6 फंदे हमारे ये उल्टे बुने जाएंगे आगे की साइड ये उल्टा आना चाहिए तो हम इसे पीछे से सीधा बुनेगे जब हम सीधा बुनेगे तब ही हमारे ये पीछे लाइन बनेगी उल्टे वाली अब देखिए हम चार फंदे फिर से सीधे बनाएंगे उल्टे बनाएंगे तागा हम पीछे करेंगे और ये सीधे सीधे बनाएंगे तो इसी तर से पूरी रोग कम्प्लीट कर लेंगे देखिए फ्रेंट्स फिर से हमारा डिजाइन जो है पलट जाएगा अब देखिए जो ये चार फंदे हैं इनके बीच में एक फंदा इदर से और एक फंदा इदर से यहाँ पे सेट हो जाएगा और इसी तरह से हमारा डिजाइन आगे बनता चला जाएगा तो फ्रेंट्स कैसी लगी आपको ये दो कलर का निटिंग पैटरन और कैसा लगा डिजाइन और कैसा लगा डिजाइन बताने का तरीका कमेंट बोक्स में जरू बताना फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार